Hello friends, कैसे हो आप सब? एकदम ठीक। आज के पांच इंग्लिश शब्द है Sent, later, grown, woman और sick। इन पांच इंग्लिश शब्दों के एग्जाम्पल सेंटेंसेस और लास्ट में एक्सरसाइज भी देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज का पहला शब्द जिसका हम हिंदी में मतलब समझने वाले वो है सेंट। सेंट का हिंदी में मतलब होता है भेजा। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो भेजा तो वहाँ पर आप सेंट शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। आइए इसके थोड़े एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल, who sent you, यानी आपको किसने भेजा। दूसरा example, I sent him to take the money from you, मतलब मैंने उसे आपसे पैसे लेने के लिए भेजा था। तीसरा example, he sent me to meet you, यानी उसने मुझे आपसे मिलने के लिए भेजा। चौथा example, Tom sent a card to Mary, मतलब टॉम ने मेरी को एक कार्ड भेजा। और इसका अगर लास्ट एग्जाम्पल दूँ तो he sent me a birthday card, यानी उसने मुझे जन्मदिन का कार्ड भेजा। फ्रेंड्स, सेंट शब्द का दूसरा मतलब होता है कर देना। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो कर देना तो वहाँ पर भी सेंट शब्द लगता है। इसे दो एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला example, the roads of London sent me crazy, यानी लंदन की सड़कों ने मुझे पागल कर दिया। दूसरा example, the sound of the vehicles sent me crazy, मतलब वाहनों की आवाज़ ने मुझे पागल कर दिया। फ्रेंड्स, आज का दूसरा शब्द जिसका हम हिंदी में मतलब समझने वाले हैं वो है लेटर। लेटर का हिंदी में मतलब होता है बाद में। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बाद में तो वहाँ पर आप लेटर शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। आइए इसके थोड़े एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, I will go later, यानी मैं बाद में जाऊंगा। दूसरा example, we will chat on this later, मतलब हम इस पर बाद में बात करेंगे। तीसरा example, we will do it later, यानी हम इसे बाद में करेंगे। चौथा एग्जाम्पल, सी you later, मतलब बाद में मिलते हैं। और इसका लास्ट एग्जाम्पल दो तो I will call you later today, यानी मैं आज आपको बाद में फोन करूंगा। फ्रेंड्स, लेटर शब्द का दूसरा मतलब होता है बाद। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बाद तो वहां पर भी लेटर शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। इसे दो एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला example, he came back an hour later, यानी वह एक घंटे बाद वापस आया। दूसरा example, she phoned me an hour later, मतलब उसने एक घंटे बाद मुझे फोन किया। फ्रेंड्स, आज का तीसरा शब्द जिसका हम हिंदी में मतलब समझने वाले वो है ग्रोन। ग्रोन का हिंदी में मतलब होता है बड़ा होना। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बड़ा होना तो वहां पर आप ग्रोन शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। आइए इसके थोड़े एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, he had grown up by then, यानी वह तब तक बड़ा हो गया था। दूसरा example, you will have grown up by then, मतलब आप तब तक बड़े हो चुके होंगे। तीसरा example, I have grown up now, यानी मैं अब बड़ा हो गया हूँ। चौथा एग्जाम्पल, you have grown, मतलब तुम बड़े हो गए हो। और इसका लास्ट एग्जाम्पल दो तो Tom is a grown man, यानी टॉम एक बड़ा आदमी है।
Friends, grown शब्द का दूसरा मतलब होता है बड़े। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बड़े तो वहां पर भी ग्रोन शब्द लगता है। इसे दो एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला example, don't argue with grown ups, यानी बड़ों के साथ बहस मत करो। दूसरा example, grown ups seldom cry, मतलब बड़े शायद ही कभी रोते हैं। फ्रेंड्स, ग्रोन शब्द का तीसरा मतलब होता है उगाना। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो उगाना तो वहां पर भी ग्रोन शब्द लगता है। आइए इसके दो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, he had grown potatoes in his farm, यानी उसने अपने खेत में आलू उगाए थे। दूसरा example, what have you grown in your farm, मतलब आप अपने खेत में क्या उगाए हैं। फ्रेंड्स, ग्रोन शब्द का चौथा मतलब होता है बढ़ाना। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बढ़ाना तो वहां पर भी ग्रोन शब्द लगता है। इसे दो एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला example, he had grown his beard, यानी उसने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली थी। दूसरा example, Tom has grown his beard, मतलब टॉम ने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली है। फ्रेंड्स, ग्रोन शब्द का पांचवा मतलब होता है बढ़ना। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बढ़ना तो वहां पर भी ग्रोन शब्द लगता है। आइए इसके दो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, their profits had grown in the last year, यानी उनका लाभ पिछले वर्ष में बढ़ गया था। दूसरा example, his salary had grown in the previous year, मतलब पिछले साल उनका वेतन बढ़ा था। फ्रेंड्स, आज का चौथा शब्द जिसका हम हिंदी में मतलब समझने वाले हैं वो है वुमन। वुमन का हिंदी में मतलब होता है महिला। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो महिला तो वहां पर आप वुमन शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। आइए इसके थोड़े एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, I saw a woman standing there, यानी मैंने देखा कि वहां एक महिला खड़ी थी। दूसरा example, two women were chatting with each other, मतलब दो महिलाएं आपस में बात कर रही थी। तीसरा example, you are a brave woman, यानी तुम एक बहादुर महिला हो। चौथा example, who is that woman, मतलब वो महिला कौन है। और इसका अगर लास्ट एग्जाम्पल दूं तो she is a tough woman, यानी वह एक सख्त महिला है। फ्रेंड्स, किसी की पत्नी या मंगेतर, इन्हें भी वुमन कहते हैं। तो अगर आपको कहना हो किसी की पत्नी या मंगेतर तो वहां पर भी वुमन शब्द लगता है। फ्रेंड्स, आज का लास्ट शब्द जिसका हम हिंदी में मतलब समझने वाले वो है सिक। सिक का हिंदी में मतलब होता है बीमार। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो बीमार तो वहां पर आप सिक शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। आइए इसके थोड़े एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला example, he is feeling sick, यानी वह बीमार महसूस कर रहा है। दूसरा एग्जाम्पल, are you sick, मतलब क्या तुम बीमार हो। तीसरा example, he didn't go to school because he was sick, यानी वह स्कूल नहीं गया क्योंकि वह बीमार था। चौथा example, she has been sick since yesterday, मतलब वह कल से बीमार है। और इसका लास्ट एग्जाम्पल दूँ तो too much drinking will make you sick, यानी ज़्यादा शराब पीना आपको बीमार कर देगा। फ्रेंड्स, सिक शब्द का दूसरा मतलब होता है चिंतित। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो चिंतित तो वहाँ पर भी सिक शब्द लगता है। इसे दो एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला example, his mother is worried sick about him, यानी उसकी माँ उसके बारे में चिंतित है। दूसरा example, your mother is worried sick about you, मतलब तुम्हारी माँ तुम्हारे बारे में चिंतित है। फ्रेंड्स, सिक शब्द का तीसरा मतलब होता है तंग होना। तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना हो तंग होना तो वहाँ पर भी सिक शब्द लगता है। आइए इसके दो एग्जाम्पल्स देखते हैं। पहला example, I am sick of listening to your complaints, यानी मैं तुम्हारी शिकायतें सुनकर तंग हो चुका हूँ। दूसरा example, I am sick of listening to your excuses, मतलब मैं तुम्हारे बहाने सुनकर तंग हो चुका हूँ। फ्रेंड्स, अब बारी है एक्सरसाइज की। जो पांच शब्द हमने इस वीडियो में देखा ऊपर विकल्प के तौर पर दिए गए हैं। आपको इन पांचों विकल्प में से एक विकल्प इस खाली जगह पर रखना है और इस सेंटेंस को पूरा करना है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला question, she asked him to call her dash but he forgot, यानी उसने उसे डैश फोन करने के लिए कहा लेकिन वो भूल गया। तो यहाँ शब्द लगेगा later. She asked him to call her later but he forgot, उसने उसे बाद में फोन करने के लिए कहा लेकिन वो भूल गया। दूसरा question, when I met the boy three years later he had dash up, मतलब जब मैं उस लड़के से तीन साल बाद मिला तो वो डैश गया था। तो यहाँ शब्द लगेगा grown. When I met the boy three years later he had grown up, जब मैं उस लड़के से तीन साल बाद मिला तो वो बड़ा हो गया था। तीसरा question, she was a kind dash, यानी वह एक दयालु डैश थी। तो यहाँ शब्द लगेगा woman. She was a kind woman, वो एक दयालु महिला थी। चौथा question, I have dash a mail to you, मतलब मैंने आपको एक मेल डैश है। तो यहाँ शब्द लगेगा sent. I have sent a mail to you, मैंने आपको एक मेल भेजा है। अगला question, if you eat that much you will get dash, यानी अगर आप इतना खाएंगे तो डैश हो जाएंगे। तो यहाँ शब्द लगेगा sick. If you eat that much you will get sick, अगर आप इतना खाएंगे तो बीमार हो जाएंगे। अगला question, first will finish this work and dash will go outside, मतलब पहले हम ये काम पूरा करेंगे और डैश हम बाहर जाएंगे। तो यहाँ शब्द लगेगा later. First will finish this work and later will go outside, पहले हम ये काम पूरा करेंगे और बाद में हम बाहर जाएंगे। अगला क्वेश्चन, You can drive a car after you have dash up, यानी आपके डैश होने के बाद आप कार चला सकते हैं। तो यहाँ शब्द लगेगा grown. You can drive a car after you have grown up, आपके बड़े होने के बाद आप कार चला सकते हैं। अगला question, she is a dash I A S officer, मतलब वो एक डैश I A S अधिकारी है। तो यहाँ शब्द लगेगा woman. She is a woman I A S officer, वो एक महिला आई ए एस अधिकारी है। अगला question, she didn't go to college because she was dash, यानी वह कॉलेज नहीं गई क्योंकि वह डैश थी। तो यहाँ शब्द लगेगा sick. She didn't go to college because she was sick, वह कॉलेज नहीं गई क्योंकि वह बीमार थी। और आज का last question, he dash me to give this money to you, मतलब उसने मुझे ये पैसा आपको देने के लिए डैश था। तो यहाँ शब्द लगेगा sent. He sent me to give this money to you, उसने मुझे ये पैसा आपको देने के लिए भेजा था। फ्रेंड्स, अगर आप इस लेक्चर के नोट्स खरीदना चाहते हो तो आप इसे मेरे ऑनलाइन स्टोर से खरीद सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो इसमें मैंने नोट्स हिंदी में बनाए हैं। लास्ट में एक्सरसाइज भी रखा हुआ है और इससे आपको पता चलेगा कि आपको इस लेक्चर से कितना समझ आया। आपको इस नोट्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने पांच इंग्लिश वर्ड्स का हिंदी में मतलब देखा। ये पांच वर्ड्स थे सेंट, लेटर, ग्रोन, वुमन और सिक। अगर आपको इस वीडियो में से कुछ भी मदद मिला हो तो ज़रूर इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए। आप नीचे कमेंट्स में अपना सजेशंस या सुझाव भी दे सकते हैं। अगर आप मेरे वीडियोस के फ्यूचर नोटिफिकेशंस चाहते हो तो सब्सक्राइब बटन दबाइए और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि जब जब मैं वीडियोस को अपलोड करूं वैसे ही आपको उसके नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you for watching and keep learning.